आज हम आपको जो स्टोरी सुनाने जा रहे हैं ये है रोहित की बाल बस्टिंग स्टोरी। इसे हमें रोहित ने ही भेजा था। स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आप सब मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आप अपना कोई सुझाव मुझे देना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं या फिर ईमेल कर सकते हैं। ईमेल मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड किया है तो आप वहाँ से चेक करके मुझे ईमेल कर सकते हैं। और स्टोरी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। रोहित अपने घर में अपने मम्मी पापा के साथ रहता था। एक दिन रोहित के मम्मी पापा को किसी काम से बाहर जाना था तो उन्होंने रोहित को अपनी दूर की रिश्तेदार आंटी के पास छोड़ के छोड़ के चले गए। उस टाइम रोहित पंद्रह साल का था और आंटी चालीस साल की थी। आंटी की तीन बेटियां थीं, तीनों बेटियां सोलह साल से ज़्यादा एज की थीं, यानी रोहित से सभी बड़ी थी। रोहित की आंटी बहुत खड़ूस टाइप की थी। आंटी अपनी लड़कियों को लड़कों के लिए गलत बातें ही सिखाती थी। रोहित के आने से आंटी खुश नहीं थी। रोहित बहुत शर्मीला नेचर का लड़का था और आंटी से बहुत डरता था, लेकिन अपनी बहनों से थोड़ा कम डरता था और उनके साथ बहुत शैतानी करता था। जब भी रोहित शैतानी करता तो उसकी तीनों दीदी बोलती थी कि बहुत मारेंगे तुमको। तब रोहित कहता था कि वो लड़का है और लड़कों को दर्द नहीं होता है। तब उसकी तीनों दीदी उसे बहुत मारती थी, लेकिन पिटने के बाद रोहित कहता था उसे कुछ नहीं हुआ है। एक दिन रोहित की तीनों दीदी बहुत गुस्से में थी। रात का टाइम था। तीनों दीदी ने रोहित की बदमाशी के बारे में अपनी मम्मी को बता दिया। आंटी पहले ही रोहित को नापसंद करती थी और रोहित के मम्मी पापा बाहर गए हुए थे, तो आंटी के पास अच्छा मौका था रोहित को टॉर्चर करने का। फिर आंटी ने अपनी तीनों बेटियों से कहा कि रोहित को पकड़ कर ले आओ, और तीनों रोहित के पास गईं और उसे घसीटते हुए ले आई। रोहित की तीनों दीदी बहुत ताकतवर थी। फिर आंटी ने कहा इसको टेबल पर लेटा दो। फिर तीनों ने रोहित को पकड़कर टेबल पर लिटा दिया। उसके बाद आंटी रोहित का हाथ पैर पकड़ने को बोली और तीनों लड़कियों ने रोहित को टाइट पकड़ लिया। उसके बाद आंटी ने रोहित का टी शर्ट और पैंट उतार दिया। अब रोहित बस अंडरवियर में था। उस टाइम रोहित को बहुत शर्म आ रही थी, लेकिन कुछ कर कर भी नहीं पा रहा था क्योंकि तीनों लड़कियों ने पकड़ा हुआ था। फिर आंटी ने अपनी बेटियों से कहा, ये जब तुम सबको तंग करता है तो इसको मारना चाहिए ना। इस पर तीनों लड़कियों ने कहा, मारते हैं पर इसको कुछ नहीं होता है और हंसकर बोलता है कि मैं लड़का हूँ, मुझे दर्द नहीं होता है। तब आंटी ने हंसकर कहा, हाँ ये तो सही कहता है, ये लड़का है और लड़कों को दर्द नहीं होता है।
तब तीनों लड़कियों ने कहा, अब इसे कैसे सजा दें? तब आंटी ने कहा, रुको, तुमको सिखाती हूँ कि किसी लड़के को कैसे टॉर्चर करते हैं। इतना बोलकर आंटी ने रोहित का अंडरवेयर निकाल दिया, निकाल कर नंगा कर दिया और रोहित की तीनों दीदी उसकी नुन्नू को घूर रही थी और बोल रही थी, इसकी नुन्नू और गोटियाँ कितनी बड़ी हैं, लेकिन आप बताइए कि किसी लड़के को कैसे टॉर्चर करते हैं। तब आंटी ने हंसकर कहा, इसका पैर फैलाओ और इसके जो दो बॉल्स हैं, बॉल्स देख रही हो बड़ी बड़ी, उसे चोट पहुंचाने पर लड़के लोगों को दर्द होता है। तो तीनों ने कहा, सच में? दिखाइए ज़रा। ये सुनकर आंटी ने कहा, अभी दिखाती हूँ। और रोहित के नुन्नू को बाएं हाथ से ऊपर की तरफ खींचकर पकड़ पकड़ा और दाएं हाथ से उसके दोनों बॉल्स को खींचकर दबाने लगी। रोहित चीख और चिल्ला रहा था, पर तीनों लड़कियों ने उसे ज़ोर से पकड़ा हुआ था। आंटी ने उसकी गोटियों को तब तक पकड़े रखा जब तक उसकी गोटियां लाल बैंगनी रंग की नहीं हो गईं। फिर जब आंटी ने गोटियों को छोड़ा तो गोटियां लाल रंग की हो गई थीं और फूल कर और भी बड़ी बड़ी हो गई थी। ये देखकर उनकी तीनों उसकी तीनों दीदी हंस रही थी और बोल रही थी, देखो देखो इसकी गोटियां कैसी बड़ी बड़ी हो गई हैं और इसकी नुन्नू के नीचे लटक रही हैं। तब आंटी ने कहा, अभी तो शुरुआत है। इतना बोलकर चप्पल निकाल निकाल कर गोटियों पर मारने लगी। रोहित दर्द से छटपटा रहा था, उसकी आंखों से आंसू निकल रहे थे, लेकिन आंटी ने गोटियों पर तब तक चप्पल से मारा जब तक वो थक ना गई। रोहित दर्द से रो रहा था और देख रहा था कि कैसे खुद की आंटी उसे पकड़कर पकड़कर हंस रही थी और तीनों लड़कियां गोटियां पकड़ के खींच रही थी और हंस भी रही थी और बोल रही थी, देखो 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 कैसे, और बोल रही थी, देखो कैसे बोलता था कि मैं लड़का हूँ, दर्द नहीं होता है, अब कैसे बेबस होकर रो रहा है। सबने तीन चार घंटे तक रोहित को टॉर्चर किया, फिर छोड़ दिया और आंटी ने रोहित की नुन्नू खींचकर बोला, अब से किसी को परेशान किया तो तुम्हारी इस बड़ी नुन्नू को काट के फेंक देंगे। और रोहित को जोर का थप्पड़ मारकर सभी सोने चले गए। उस टाइम रोहित की हालत बहुत ख़राब थी, वो बेहोश हो गया था और उसकी गोटियाँ सुन पड़ गई थी। सारी रात रोहित उसी टेबल पर पड़ा रहा। सुबह आंटी आकर बोली, रोहित तुम्हारे मम्मी पापा का फ़ोन आया था, उन्होंने कहा है कि उन्हें वापस आने में दो साल लग जाएंगे। ये सुनकर रोहित उदास हो गया और ये सुनकर आंटी की तीनों लड़कियां बहुत खुश हो गईं। और आंटी ने बोला, जब तक रोहित के पेरेंट्स नहीं आते हैं तब तक रोहित इस घर में नंगा ही रहेगा। और रोहित की तीनों दीदी रोहित को बहुत टॉर्चर करती थी, उसकी नुन्नू पकड़कर खींच देती थी, कभी कैंची लेकर काटने चली आती थी। ऐसी शैतानियाँ करके रोहित को बहुत डराती थी।
और ज़ोर ज़ोर से हंसती भी थी। और आंटी जब भी गुस्से में होती तो Rohit की गोटियों पे लातों से मारती और लिटाकर गोटियों पर घूंसा मारती थी। धीरे धीरे Rohit उन सब के लिए खेलने का सामान बन गया और गुस्सा निकालने का जरिया भी। बड़ी स्ट्रेंज स्टोरी है आपकी तो। वेल, आप सब कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको Rohit ki Story कैसी लगी। मुझे तो दर्दनाक लगी। ऐसा वैसे रियल लाइफ में पता नहीं होता है कि नहीं होता है, मुझे नहीं पता। Rohit, आपकी स्टोरी मैंने सुना दी, आपने बहुत रिक्वेस्ट की थी। सो गाइज, आप सब ज़रूर बताइएगा आप सबको Rohit ki Story कैसी लगी, और स्टोरी अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिएगा। और आप सबका कोई ओपिनियन हो जो आप मुझे देना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं या फिर ईमेल कर सकते हैं। ईमेल मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड किया है, तो आप वहाँ से चेक करके मुझे ईमेल कर सकते हैं। So take care guys, thank you.